गुरुमा, जून, जुलाई, अगस्त से देखें अगर तो प्रधानमंत्री श्री NARENDRA MODI जी की जन्म कुंडली में किस प्रकार के ग्रहों का परिवर्तन होने वाला है और उसका क्या प्रभाव पड़ेगा उनके जीवन पर, उनके राजनीतिक करियर पर?
देखिए, मैंने आपको बताया है कि 4 जून को जो हमारा ये परिवर्तन हो रहा है शुक्र, ये अपने स्थान में परिवर्तन हो रहा है। इसके बाद फिर हमारा जो सूर्य परिवर्तन हो रहा है वो मिथुन राशि में, वो भी मतलब कोई ऐसी घटना नहीं होगी जिससे कि मैं कह सकूं कि हमारे को कोई नुकसान हो। उसके बाद हमारा जो मंगल थोड़ा सा चेंज होगा वो कर्क राशि में नीच का आएगा। तो जब मंगल नीच का, सेनापति नीच का आता है तो कुछ हल्की फुल्की घटनाएं या पब्लिक ऊंच नीच बोलना या कुछ बातें करनी मतलब ऐसी कर सकती है, लेकिन उसका हमारे प्रधानमंत्री जी पे, हमारे देश पे किसी चीज पे फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो पराक्रम को देख रहा है, पराक्रम को वो उच्च का होके देख रहा है। तो इसलिए हमारे को ऐसी कोई भी मतलब जून जुलाई अगस्त तक की मुझे कोई भी ऐसी प्रॉब्लम नजर नहीं आती। लेकिन मुझे इतना पता है कि 11 अगस्त के बाद मोदी जी का दिमाग इतना चतुराई से चलेगा कि वो हर घटना का आभास पहले देख लेंगे या उनको पहले महसूस हो जाएगा और उस घटना को या तो होने नहीं देंगे और अगर हुई तो वो जनता को त्राही नहीं होने देंगे, वो खुद ही उसका जवाब देंगे। इतना मैं आपसे कह सकती हूँ।
गुरुमा, ये बताएं कि जब प्रचार समाप्त हो गया था लोकसभा चुनाव का, उसके बाद प्रधानमंत्री जी जो है सीधे केदारनाथ की यात्रा पर निकल पड़े थे। क्या आपको लगता है कि भगवान केदारनाथ से उन्हें कोई विशेष शक्ति मिली है और इस शक्ति का प्रयोग वे आने वाले समय में करने वाले हैं?
देखिए, लोगों ने तो बहुत सी बातें की कि ये छुट्टी मनाने के बहाने से वहां चले गए, ये उस कोई भी छुट्टी मनाने के बहाने से नहीं जाता। उन्होंने इतना ही बड़ी रैलियां की, इतना उन्होंने उसके अंदर भाषण दिए, लेकिन उन्होंने उस सारे भाषण का थैंक्स करने के लिए और अपने जिस भी इष्ट को वो मानते हैं उसका ध्यान करने के लिए वहां पर गए कि अगर मेरे से कुछ भी किसी के लिए गलत कहा गया हो, अगर मैंने किसी को कुछ अपनी वाणी से गलत अपशब्द बोले हों, तो जो भी उनके इष्ट है जिस वो ध्यान में गए थे उससे क्षमा मांगने गए थे, ना कि वो किसी का बुरा करने गए थे। और भक्ति में इतनी शक्ति होती है कि अगर आप भक्ति करते हो, और जिस तरीके से मैं 40 साल से मतलब इस लाइन में हूँ और मैं अपनी भक्ति में रहती हूँ, तो मुझे ऐसा आभास होता है कि हम या आप कुछ भी नहीं बोलते, बोलने वाली तो शक्ति कोई और होती है।
और बोलते हैं कि हमने ये किया और हमने कुछ नहीं किया, लेकिन जब बोलने वाली शक्ति कुछ बोलती है तो वो सत्य बोलती है। तो मोदी जी को अंदर से यह आभास हुआ था कि मैं जाऊं और वहां जाके, उन्होंने उसी जगह को क्यों चुना, उनको अंदर से आभास हुआ था, इसीलिए वो उसी जगह को चुन, चुनने के लिए और बैठे और वहीं पे उन्होंने ध्यान लगाया। तो आपको पता MEDIA तो पीछे पीछे भाग जाती है, उन्होंने तो किसी MEDIA को बुलाया नहीं था कि आओ और मेरे ध्यान को देखो। और जब वो भिक्षा मांग के खाते थे तब भी किसी ने नहीं देखा था कि वो भिक्षा मांग के खा रहे हैं और उनके झोले में सिर्फ दो ही कपड़े हैं, तब भी किसी ने नहीं देखा था। तो भक्ति में बड़ी शक्ति होती है, इसीलिए वो एकांत में बैठ के अपना तप करने गए थे।
गुरु माँ, आपको आने वाले समय में प्रधानमंत्री श्री NARENDRA MODI को किस बात से सावधान रहना चाहिए, इस बारे में आपका आकलन क्या कहता है?
मोदी जी को तो सावधानी किसी भी तरीके की बरतने की जरूरत नहीं है। थोड़ी सी मेरे को उनकी हेल्थ के ऊपर लगता है कि वैसे तो वो योगा करते हैं, खान पीने का बहुत ध्यान रखते हैं, तो ऐसे व्यक्ति को हेल्थ प्रॉब्लम हो नहीं सकती। लेकिन ग्रहों की चाल ऐसी होती है कि कभी-कभी मतलब कोई हल्की फुल्की उनको कोई तकलीफ अपने शरीर में आए तो मैं नहीं कह सकती, लेकिन उनको चुनौती कहीं से भी नहीं आएगी, क्योंकि उन्होंने चुनौती का जो सामना करना था उन्होंने इलेक्शन में कर लिया।
तो दर्शकों, प्रधानमंत्री श्री NARENDRA MODI के आने वाले छः महीने में कैसा रहने वाला है उनका भविष्य और वे आने वाले समय में कौन-कौन सी कार्रवाई कर सकते हैं, इसी पर था हमारा ये विशेष वेब सीरीज। इस कार्यक्रम में हमने आमंत्रित किया था दिल्ली से GURU MAA स्वर्णबाला जी को। GURU माँ, आपका बहुत-बहुत धन्यवाद कि आप हमारे कार्यक्रम में जुड़ी।
अखंड मंथन का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ कि जो मोदी जी के लिए इतना प्रचार कर रहे हैं और उनकी जो जितनी भी घटनाएं हैं उनको सत्य घटनाओं को सामने ला रहे हैं। मतलब ये उठाई गिरी वाली बातें नहीं है, ये बहुत सत्य बातें हैं। और उससे मैं आपके अखंड मंथन को इतना मतलब, धन्यवाद करूंगी कि लोग इसको जितना भी अधिक से अधिक देखें और इसको मतलब लाइक करें, लाइक करके अपनी लाइकिंग बताएं कि इन, इनके जो भी बताए हुए, अ, कार्य हैं वो सत्य कितने हुए, और जैसे जैसे इनके बताए हुए भविष्यवाणियां सत्य होंगी, आप अग-, आप हमेशा के लिए अखंड मंथन को जैसे कोई देखता, देखता ना आज तक टीवी चैनल, ये चैनल, फिर लोग देखेंगे इसी अ-, आपके चैनल को और चैनल को देख के सब लाइक करेंगे और उनको घर बैठे हर समस्या का हल और हर ग्रह की जो स्थिति है मालूम होती रहेगी। इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करूंगी और अखंड मंथन का भी बार-बार मैं इसके लिए प्रणाम करूंगी कि आप अच्छी से अच्छी और सच्ची से सच्ची घटनाओं को प्रदर्शित कीजिए, जिससे जनता का, जनता का मनोबल बढ़े और प्रधानमंत्री जी की जो भी सच्चाई है, जो भी वो कार्य करते हैं सत्य वचन से, वो सबके सामने आए।
और अपने दर्शकों को हम गुरु माँ के बारे में संक्षिप्त परिचय देते हुए ये बताना चाहेंगे कि वे पिछले 40 वर्षों से ज्योतिष विद्या में संलग्न हैं और देश ही नहीं बल्कि विदेश के जो भी लोग हैं, जो भी जनता है, उनकी सेवा कर रही हैं अपनी ज्योतिष विद्या के माध्यम से। उनकी कई गणनाएं भी सफल हुई हैं और आने वाले समय में भी उनकी गणनाओं को आप देखेंगे कि किस प्रकार से उनका ज्योतिष आकलन है और किस प्रकार से वो ज्योतिष की कसौटी पर खरी उतरती हैं। इसके लिए आने वाले समय में आपको प्रतीक्षा करनी होगी। हम आने वाले समय में देश के समसामयिक विषयों पर उनसे चर्चा तो करेंगे ही, साथ ही साथ सनातन धर्म से जुड़े विषयों पर भी उनसे चर्चा करेंगे। आने वाले व्रत त्योहारों की सूचना भी ज्योतिष गुरु माँ के माध्यम से आपको उपलब्ध कराएं। तो बने रहिएगा हमारे साथ, क्योंकि इस समय देश के विभिन्न क्षेत्रों से हमारे साथ कुछ विशेषज्ञ जुड़ने वाले हैं जो कि आने वाले समय में आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारियां देंगे और ये जानकारियां आपके आने वाले जीवन के लिए बहुत उपयोगी सिद्ध होंगी। यदि आपने हमारा चैनल अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया उसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और नोटिफिकेशन का बटन ऑन करना मत भूलिएगा। आपको हमारा ये प्रयास कैसा लगा, इस पर यदि आप अपनी राय हमें देना चाहते हैं तो इसके लिए आप हमारे व्हाट्सएप नंबर सात नौ शून्य पाँच चार एक चार नौ छः पाँच पर संपर्क कर सकते हैं। आने वाले समय में देश के विभिन्न क्षेत्रों से जुड़े विशेषज्ञ हमारे साथ जुड़ेंगे, तो उनका लाभ उठाने के लिए देखते रहिए अखंड मंथन। हमें आपने इतना समय दिया, इसके लिए आप सभी दर्शकों का हृदय से आभार। नमस्कार।